सो, बहुत ही बड़ी खुशखबरी है हम सब गेमर्स के लिए। टेक्नो लेके आ रहा है अपना tecno pova 5 Pro, जो कि स्पेशली डिज़ाइंड है हम जैसे गेमर्स के लिए। आज आप ये वीडियो पूरा देखते रहिए। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ टेक्नो tecno pova 5 की इंडिया प्राइसिंग क्या होने वाली है, साथ ही साथ आपको बताने वाला हूँ इस फ़ोन की हाईलाइट्स क्या है। पर हमेशा की तरह वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो क्यों ना चैनल को सब्सक्राइब कर लिया जाए। तो बढ़ते हैं हमारी वीडियो की तरफ। देखो, स्टार्ट करता हूँ मैं नीचे से, यानी कि इसके हाइलाइट्स क्या क्या है उससे शुरुआत करता हूँ। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले आर जी बी लाइटिंग्स देखने की मिलेगी, जो कि प्रोड्यूस करेंगी नाइन कलर्स, और जिनको आप अपने हिसाब से कस्टमाइज़ भी कर सकते हो, चाहे चार्जिंग के लिए, चाहे गेमिंग के लिए, चाहे नोटिफिकेशन के लिए। साथ ही साथ आपको यहाँ पे एक डिसेंट कैमरा मिलने वाला है, फिफ्टी एम पी का मेन लेंस होगा। वैसे यहाँ पे आपको शायद से डुअल कैमरा का सेटअप मिलने वाला है बैक में, बाकी फ्रंट के कैमरे की कोई हाल फिलहाल में अपडेट नहीं है। यहाँ पे आपको हाई रेस ऑडियो और D T S surround sound का भी सपोर्ट मिलने वाला है। साथ ही साथ सबसे मेन बात, ये फ़ोन 120 एफ पी एस की गेमिंग आपको दे सकता है। स्पेशली कस्टमाइज़ है मोबाइल लेजेंड और बैंग बैंग गेम के लिए। साथ ही साथ में जो अगर आप फ्री फायर खेलते हैं तो वो 90 फ्रेम्स पर सेकेंड का जो आपको है फ्रेम रेट दे देगा। साथ ही साथ पबजी के लिए स्पेशली यहाँ पे जेड एक्सिस लीनियर मोटर दी गई है, जो कि कस्टमाइज़ कर सकते हो, यानी कि अगर आपको गोली पड़ रही है तो आपका जो फ़ोन है वो वाइब्रेट करेगा, यानी कि जेड एक्सिस लीनियर मोटर के थ्रू वाइब्रेट करेगा। इसको ये बोल सकते हैं कि फोर डी गेमिंग मोटर भी दी गई दी गई है, जो कि अभी तक सिर्फ और सिर्फ आईकू के फ़ोन्स में आती थी, यानी कि आपका गेमिंग हैप्टिक जो है वो बहुत ही इंप्रूव कर देगी। साथ ही साथ यहाँ पर आपको टेक्नो ने 6.78 इंचज़ का एक F H D plus resolution वाला 120 हर्ट्ज़ का एमोलेड पैनल दिया है। साथ ही साथ लार्ज वेपर कूलिंग चेम्बर भी है। वैसे ये जो चेम्बर है ये ऐसा क्लेम कर रहा है टेक्नो की टू डिग्री तक आपके जो फ़ोन का जो टेम्परेचर है उसको कम कर देगा वाइल हैवी गेमिंग। साथ ही साथ यहाँ पे आपको एट जी बी और एट जी बी वर्चुअल यानी कि सिक्सटीन जी बी रैम का सपोर्ट मिलेगा, और बेस वेरिएंट से ही आपको two fifty six G B storage देखने के लिए मिल जाएगी। बाय the way जो पे स्टोरेज यूज़ होगी वो U F S two point two की हो सकती है, और L P D D R four X RAM यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगी। साथ ही साथ आपको यहाँ पे MediaTek Dimensity six zero eight zero five G processor दिया गया है, जो कि सिक्स नैनोमीटर आर्किटेक्चर पे बेस्ड है। और यहाँ पे आपको मैका डिज़ाइन दिया गया है, और जो आई आर जी बी लाइटिंग्स है बैक पैनल में उसको आप अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हो। और इस फ़ोन की जो प्राइसिंग है वो इंडिया में करीब करीब चौदह से पंद्रह हज़ार रुपये के आसपास होने वाली है। देखते रहिए।